अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम काशिफ है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Electric Online. जी व्यूअर्स, आज जो है हमारे पास एक fan heater आया है। इसका मसला ये है कि इसका फ़ैन ऑन हो रहा है लेकिन इसका हीटिंग वाले जो एलिमेंट है वो ऑन नहीं हो रहे। हालांकि हमारे इससे पहले मेरे पास fan heater आए थे जिसकी मैं वीडियो भी बना चुका हूँ, उसमें ये मसला था कि हीटर एलिमेंट ऑन हो रहे थे लेकिन फ़ैन ऑन नहीं हो रहा था। तो इसका मसला बिल्कुल उससे बरक्स है। तो भाई इसको हमने खोलना है और देखना है कि भाई इसके जो एलिमेंट है उसमें क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से जो है इसके जो हीटर एलिमेंट है वो ऑन नहीं हो रहे, खाली फ़ैन ऑन हो रहा है। तो ये मैं आपको इसको ऑन करके भी दिखा देता हूँ कि इसका सिर्फ फ़ैन ऑन हो रहा है, हीटिंग वाला सिस्टम इसका ऑफ है, यानी कि काम नहीं कर रहा। तो भाई सबसे पहले मैं इसको आपको ऑन करके दिखा देता हूँ और ये आप देख सकते हैं इसका जो फ़ैन है आपको चलता हुआ नज़र आ रहा होगा कि फ़ैन इसका वर्किंग में है, जो इसके हीटिंग सिस्टम है वो इसका वर्क नहीं कर रहा। तो भाई इसको ओपन कर लेते हैं और स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि इसके अंदर आखिर क्या प्रॉब्लम है और आसान अल्फाज में समझाएंगे कि जो आप दोस्त अपने घर में बैठकर भी आसानी के साथ कर सकें। तो चलिए भाई टाइम ज़ाया किए बगैर इसको ओपन करना शुरू करते हैं। तो इसको मैंने ओपन बैक साइड इसकी निकाल ली है और आप पेचकस के साथ इसको ओपन करते हैं और देखना ये है कि आखिर इसकी प्रॉब्लम कहाँ पे है, एलिमेंट की वायर निकली हुई है या इसका थर्मोस्टेट ख़राब है या क्या चीज़ इसकी ख़राब है जिसकी वजह से इसका एलिमेंट ऑन नहीं हो रहा। तो चलिए भाई इसको स्टेप बाय स्टेप ओपन कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, इसको मैंने ओपन कर लिया है और इसका जो हीटिंग वाले एलिमेंट जो है, इसके स्प्रिंग जो लगे होते हैं वो आपके सामने है, पूरा फ्रेम है एक और आपको नज़र भी आ रहा होगा। तो भाई ये वर्किंग नहीं कर रहा, जो फ़ैन है वही वर्किंग कर रहा है। तो इसको अब हमने चेक करना है कि आखिर इसकी प्रॉब्लम क्या है। तो मैं इसको जो है, अच्छा इसकी एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो कि मुझे बहुत ही अजीब लगी है। इसका जो ये वाला बटन है ये सिर्फ डमी बटन है, जबकि इसको मैंने खोला है तो आप देख भी सकते हैं ये बिल्कुल इसके पीछे कुछ भी नहीं है, खाली डेकोरेशन के लिए ये बटन लगाया हुआ है। सिर्फ इसका एक ही बटन काम करता है जो कि दूसरी साइड पे लगा हुआ है। तो भाई असल जो हमारा मकसद है उस पर आ जाते हैं कि इसको हमने जो खोला है इसका स्प्रिंग क्यों नहीं वर्क कर रहा। तो जैसा कि आपको पता है इसके स्प्रिंग जो है, इसके हीटिंग वाले एलिमेंट जो है, इसके अंदर भी एक थर्मोस्टेट लगा होता है। तो सबसे पहले थर्मोस्टेट को चेक करना पड़ेगा हमें कि आया ये क्यों नहीं वर्किंग कर रहा। देख सकते हैं आप फ़ैन वर्क कर रहा है, मैंने अभी चलाया भी है, लेकिन भाई हीटिंग वाले एलिमेंट बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहे, यानी कि ये हीट गर्म हवा जो है वो नहीं दे रहा है। तो इसके नीचे आपको एक नज़र आ रहा होगा छोटा सा एक थर्मोस्टेट आपको नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले इसी थर्मोस्टेट को चेक कर लेते हैं कि आया ये थर्मोस्टेट तो ख़राब नहीं है। या आपको दिख रहा होगा एक रेजिस्टेंस जिसके ऊपर मैं टेस्टर लगा रहा हूँ, वो रेजिस्टेंस भी लगी हुई है और एक छोटा सा थर्मोस्टेट लगा हुआ है। तो मैं भाई इसकी एक वायर काट लूँगा तीन उनतीस की, ये रेड वाली वायर और दूसरी साइड पर रेड वाली वायर आपस में शॉर्ट करेंगे हम और देखेंगे कि भाई ये थर्मोस्टेट से बाईपास अगर हो तो ये चलता है या नहीं। तो बिल्कुल जनाब ये देख सकते हैं आप, सीरीज़ का जो लैंप है, सीरीज़ का जो बल्ब है वो जलना शुरू हो गया है और इसका जो फ़ैन है वो भी रुक गया था क्योंकि जब एलिमेंट चलता है तो सीरीज़ पे फ़ैन और पंखा बंद हो जाता है, लोड ज़्यादा होता है। तो मुझे तो इसी पे शक पड़ रहा है। बहरहाल इसको हम डायरेक्ट लगा के भी एक दफ़ा चेक कर लेते हैं कि आया ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो इससे मैं एक बाईपास करूँगा, एक जंपर डालूँगा आर्जी तौर पे, और अगर ये सही काम कर गया हमारा तो हम एलिमेंट तो ये हमारे हमारे पास जो है वो मौजूद नहीं है और इसको हम फिर डायरेक्ट कर देंगे, इन दोनों वायर को आपस में ज्वाइन कर देंगे। तो सबसे पहले मैं ये एक तीन उनतीस वायर है मेरे पास, ये इसका जो पीस है इनको आपस में ज्वाइन करके देखता हूँ कि आया ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो इसको हम डायरेक्ट लगा लेते हैं, इसको ज्वाइनिंग करते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैंने तीन उनतीस वाली वायर का जो जंपर डाला है, अब इसको मैंने ऑन करना है और देखना है कि ये वाकई ये ख़राब है या नहीं। तो बिल्कुल जनाब ये मैंने ऑन किया है और ये वर्किंग कर रहा है और बहुत ही अच्छे तरीके से वर्किंग कर रहा है। हीट मुझे यहाँ तक आ रही है, उसका मैं आपको एक वजह जो है वो बता देता हूँ कि इसके एलिमेंट जो है चलना शुरू हो गए। इसके फ़ैन को मैं एक टेस्टर की मदद से रोकूँगा और फिर इसके एलिमेंट खाली आपको चला के दिखाऊंगा। ऐसे इसको खाली नहीं चलाना है, लेकिन आप दोस्तों को मैं दिखाने के लिए कि ये वर्किंग कर रहा है और ये ठीक हो चुका है। इसका जो है वो जो है थर्मोस्टेट ही ख़राब था। तो अब मैं इसको ऑन करता हूँ और देखिएगा आप ये रेड हो जाएंगे और ये आप देख सकते हैं कि ये रेड होना स्टार्ट हो गए हैं। मैं साथ ही इसको बंद कर दूँगा क्योंकि ये ज़्यादा देर नहीं चलाने, सिर्फ आप दोस्तों को दिखाने के लिए मैं चला रहा था कि इसका थर्मोस्टेट और इसकी रेजिस्टेंस जो है वो ख़राब हो चुकी है। तो भाई अब हमने क्या करना है, एक देसी जुगाड़ लगाना है। इन दोनों वायर के दरमियान में जो मैंने जंपर डाला है, इन दोनों वायर को हमने आपस में ज्वाइंट कर देना है, जोड़ देना है। उसके बाद हमारा ये हीटर ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो भाई इसको मैं आपस में ज्वाइंट कर दिया है और आपको नज़र भी आ रहा होगा जो दो वायर इधर लगी हुई थी थर्मोस्टेट और रेजिस्टेंस से बाईपास होकर आ रही थी, इसको हमने आपस में ज्वाइंट कर दिया है और ऊपर मैंने टेपिंग कर दी है। अब इसको हमने बंद कर लेना है और उसके बाद इसको चला के भी मैं आपको दिखाता हूँ कि आया ये कितने ज़बरदस्त तरीके से वर्किंग कर रहा है। तो चलिए इसको बंद कर लेते हैं और उसके बाद आपसे मिलते हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, इसको मैंने बंद कर लिया है मुकम्मल और अब बारी है इसकी टेस्टिंग की, फाइनल टेस्टिंग की कि आया ये वर्क कर रहा है या नहीं, जो हमने जुगाड़ लगाया है देसी वो काम कर रहा है या नहीं। तो इसको मैं स्विच जो है वो लगा देता हूँ अपनी आम बिजली के साथ और फिर इसको जो है वो ऑन करके देखते हैं। तो इसका स्विच मैंने लगा दिया है और अब जो है इसका मैं बटन ऑन करता हूँ। यहाँ से ये मैंने हज़ार वाट पे सेट किया है और ये स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो है आप देख सकते हैं अंदर फ़ैन भी ऑन है और इसकी हीटिंग वाला सिस्टम भी जो है वो वर्क कर रहा है। तो इसकी हवा भी बहुत अच्छी है और बाहर जो है मुझे हीट अच्छी खासी जो है वो महसूस हो रही है। तो भाई ये छोटा सा जुगाड़ था जिसकी मदद से आप अपने fan heater को ठीक कर सकते हैं अगर आपके fan heater के एलिमेंट ऑन नहीं हो रहे, खाली फ़ैन ऑन हो रहा है। तो भाई ये थी आज की वीडियो, आज का टॉपिक। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।